हेलो एंड welcome, आप देख रहे हैं Bollywood Gupshup, आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। Bollywood Gupshup में आज क्या है खास, चलिए डालेंगे नजर। बॉलीवुड के सिंघम यानी कि AJAY DEVGAN एक बार फिर अपने निर्देशन में एक नया प्रोजेक्ट शुरू कर चुके हैं। AJAY DEVGAN के इस नई फिल्म का नाम मेडे बताया जा रहा है। हालांकि प्रोजेक्ट की शुरुआत से पहले से ही इसे लेकर लगातार चर्चा चलती रही है। वहीं अब फिल्म के निर्माताओं की तरफ से भी इसे लेकर ऑफिशियल अनाउंसमेंट भी किया जा चुका है। इस फिल्म की शूटिंग पिछले साल दिसंबर से शुरू हो चुकी है। हैदराबाद में इस फिल्म का अहम हिस्सा शूट किया गया था। वेल, खास बात तो ये है कि इस फिल्म में एक बार फिर AJAY DEVGAN और Amitabh Bachchan एक साथ स्क्रीन पर दिखाई देंगे। इससे पहले दोनों स्टार फिल्म सत्याग्रह के में एक साथ स्क्रीन शेयर करते दिखाई दिए थे। काफी लंबे वक्त बाद दोनों को एक साथ स्क्रीन शेयर करते हुए देखने के लिए दर्शकों में काफी उत्सुकता है। फिल्म मेकर KARAN JOHAR आए दिन अपने बॉलीवुड दोस्तों के लिए कोई ना कोई पार्टी होस्ट करते रहते हैं। अब हाल ही में करण ने अपने दोनों बच्चों यश और रूही की Birthday Party होस्ट की थी, जिसमें कई सेलेब्स अपने बच्चों के साथ पहुंचे थे। जल्द एक बार फिर से मां बनने वाली करीना को भी तैमूर के साथ पार्टी में स्पॉट किया गया था। TV shows producer Ekta Kapoor भी अपने बेटे रवि संग इस पार्टी में पहुंची थी। गौरी खान और अब्राम को भी पार्टी में देखा गया। इतना ही नहीं, और भी कई सारे सितारे इस पार्टी में अपने बच्चों के साथ नजर आए थे। एक्टर SAIF ALI KHAN चौथी बार पिता बनने वाले हैं और इस बार भी वो हर बार की तरह पैटर्निटी लीव लेने वाले हैं। सैफ अली खान का कहना है कि ये बहुत ही खास मौका होता है, अगर आपने ये समय गवा दिया तो आपने देखा ही क्या। सैफ ने हाल ही में एक इंटरव्यू में पैटर्निटी लीव को बहुत जरूरी बताया। बता दें, सैफ अली खान ने 16 अक्टूबर 2012 को करीना से शादी की थी। उनसे उनका 4 साल का बेटा तैमूर अली खान है। करीना जल्द ही मार्च में दूसरे बच्चे को जन्म देने वाली है। Famous TV actress Ankita Lokhande social media पर काफी एक्टिव रहती हैं। एक्ट्रेस अक्सर अपनी फोटोज और वीडियोस इंस्टाग्राम पर शेयर करती हैं। हाल ही में अंकिता ने इंस्टाग्राम पर अपने एक डांस वीडियो शेयर किया है जो सोशल मीडिया पर काफी वायरल होने लगा है। इस वीडियो में वो माधुरी दीक्षित के फेमस सॉन्ग धक धक करने लगा पर जबरदस्त डांस कर रही हैं। हालांकि उनका ये डांस वीडियो फैंस को पसंद नहीं आया। लोगों का कहना है कि सुशांत के फैंस उन्हें अब तक नहीं भूले हैं और अंकिता इंस्टाग्राम पर ऐसे वीडियो शेयर कर रही हैं और इसीलिए लोगों ने अंकिता को एक बार फिर से ट्रोल करना शुरू कर दिया है।
गजल सम्राट JAGJIT SINGH की आवाज का जादू आज भी लोगों के दिलो दिमाग पर छाया हुआ है। आज भी उनका नाम दुनिया भर में सम्मान के साथ लिया जाता है। आज JAGJIT SINGH का जन्मदिन है। अगर आज वो इस दुनिया में होते, वो अपना सतहत्तरवां जन्मदिन मना रहे होते। बचपन से ही संगीत के प्रति उनकी गहरी दिलचस्पी रखने वाले JAGJIT SINGH इसी में अपनी करियर बनाना चाहते थे, लेकिन उनकी प्रेम कहानी के बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं। JAGJIT SINGH एक शादीशुदा महिला को अपना दिल दे बैठे थे और उसी महिला के पति से जाकर उनका हाथ भी मांग लिया था। Bollywood Gupshup में आज के लिए बस इतना ही, लेकिन और खबरों से अपडेट रहने के लिए आप देखते रहिए Newz World India.